जय हिंद प्यारे साथियों, नमस्कार, स्वागत है dream exam के यूट्यूब चैनल पर। साथियों, जैसा कि आप सभी को पता है, राजस्थान नगर पालिका सफाई कर्मचारी भर्ती को लेकर कल एक मीटिंग हुई थी जयपुर में और नंदकिशोर डांडोरिया जी ने जो इस मीटिंग में क्या फैसला लिया, सबकी क्या सहमति हुई, क्या अभी चल रहा है इस भर्ती को लेकर, क्या चर्चा में है, तो सारी जानकारी के लिए वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। अगर आप लोग भी इस बात से सहमत है तो अपनी अपनी राय comment सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। साथियों, आप लोगों को बता दूं कि कल जो फैसला लिया गया वो यह कि आज 6 जून है और आज से सारी की सारी ऑल राजस्थान में, पूरे राजस्थान में सफाई व्यवस्था को ठप कर दिया गया है। यानी कि वहां पे फैसला ये लिया गया है कि कोई भी वाल्मीकि समाज का कैंडिडेट कोई भी सफाई के काम पे नहीं जाएगा, सभी छुट्टी ले लेंगे और अनिश्चितकालीन एक धरना जो जयपुर में दिया जा रहा है। तो इसके चलते अब देखो, सरकार भर्ती नहीं निकालेगी, विभाग की तरफ से कोई नया नोटिफिकेशन नहीं निकलेगा, तब तक ये आंदोलन जो धरना है ये ऐसे ही जारी रहेगा और युवाओं के साथ जो सरकार खिलवाड़ कर रही है ये अब नहीं चलेगा। वाल्मीकि समाज को वाल्मीकि समाज को प्राथमिकता देते हुए ये भर्ती चाहिए और वाल्मीकि समाज का ये भी कहना है कि ये जो ट्रेड टेस्ट इस भर्ती में लिया जाएगा, यानी कि जो काम करवाया जाएगा वो एक दिन के काम पे तय ना करे, कंटिन्यू एक महीने काम करवाए और जो काम कर सकता है उसी को इस भर्ती में जो है इस भर्ती में शामिल किया जाए या इस भर्ती में लिया जाए, पास किया जाए। अदर समाज का कोई भी कैंडिडेट अगर एक महीने तक ये काम कर सकता है तो ही उसे पास किया जाए। ऐसी जो बात है वो नंदकिशोर डांडोरिया जी और वाल्मीकि समाज रख रहा है सामने। तो अभी इस पे सरकार क्या एक्शन लेती है, आप लोगों को जल्द कुछ फैसला एक दो दिन में, दो चार दिन में, पाँच सात दिन में आप लोगों को जल्द इस भर्ती से जुड़ी कोई ना कोई बड़ी न बड़ी से अपडेट जल्दी मिलने वाली है। और आप लोगों को इस भर्ती का नोटिफिकेशन बिल्कुल तीस हज़ार पदों पे भर्ती का नोटिफिकेशन जल्द मिलेगा, जिसमें वाल्मीकि समाज को प्राथमिकता मिलते हुए सारी चीज़ों पे गौर किया गया है। लेकिन ये भर्ती सभी समाज के लिए होगी, इस चीज़ की कोई दिक्कत नहीं है। बाकी आप लोग इस चीज़ को ध्यान रखें कि इस भर्ती में प्राथमिकता वाल्मीकि समाज को 50 परसेंट वाल्मीकि समाज को मिलेगी, जो पहले हस्ताक्षर हुए थे उसी हिसाब से। अभी ये अनिश्चितकालीन धरना जारी है, देखते हैं कब तक नोटिफिकेशन आने का चांस है। बाकी जो हमारे जो सोर्सेज से जो हमें पता चला है वो यही है कि जल्द ही कोई ना कोई एक्शन लेगी, क्योंकि सरकार नहीं चाहती कि इस तरीके से सिटियों में, शहरों में, नगर पालिकाओं में गंदगी फैले और ये जो जो युवा साथी हैं, जो भी सफाई श्रमिक हैं जो वहाँ पे गए हैं, इस तरीके का कोई भी उपद्रव वहाँ पे हो तो सरकार ऐसा बिल्कुल नहीं चाहेगी। और मिशन रिपीट मोड पे भी सरकार इस बार है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला है। आप लोगों की भर्ती जल्द से जल्द आप लोगों को नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। साथियों, बने रहिएगा ऐसे ही तमाम खबरों के साथ हमारे साथ dream exam के यूट्यूब चैनल पर। आप लोगों का बहुत बहुत आभार है।